फिर भगवान क्या कहते हैं, ध्यान पूर्वक सुनिए कि वो अर्जुन जी कह रहे हैं, परब्रह्म परम धाम पवित्रम परमम भवाम, आप परम ब्रह्म आप ही हो। और इसमें ये भगवान ने, मजे की बात है, अर्जुन इसके बाद वो क्या कहते हैं कि ये मैं नहीं कह रहा, ये सारे ऋषि मुनि, नारद, व्यास, असित, ये सब ऋषि मुनि इस बात को मान रहे हैं कि आप ही परम ब्रह्म हो, आप ही परम धाम हो। आगे वो बचा चुका हूं मैं कि परम ईश्वर कौन है, भगवान। जब ब्रह्म संहिता में भी सुबह आपने दर्शन आरती अटेंड करी थी तो उसमें आया था गोविंदम आदि पुरुषम तम अहम भजामि। गोविंद आप ही आदि पुरुष हो, तम तुम्हें, अहम मैं भजता हूं। ये ब्रह्मा जी कह रहे हैं गोविंदम आदि पुरुषम तम अहम भजामि, मैं आपको भजता हूं, आपकी भक्ति करता हूं। अब बड़ी जबरदस्त श्लोक है प्रभु जी ये, सर्व योनेषु कौन्तेय अहम बीज प्रदा पिता, मैं ही बीज देने वाला पिता हूं। अब आगे सुनिए, हाँ सभी योनियों का। अब एक चीज, अब इस श्लोक में देखिए, मैं इस ब्रह्मांड का समस्त जीवों का पिता हूं, माता हूं और पितामह हूं। क्या हूं? पितामह अस्य जगतो माता धाता पितामह। सुनिए, मैं ही पिता, आप, आप अपने पिता और दादा अपने आप हो सकते हैं कभी? पितामह क्यों कहा? पितामह मतलब दादा। ये क्या सिद्ध कर रहे हैं भगवान के, मेरे को जन्म देने वाला कोई नहीं है, मैं ही अपना पिता हूं, अर्थात मैं ही अपने कारण का कारण हूं, मेरा कोई कारण नहीं है। क्योंकि हम, हम, हम अगर पिता हैं तो हमारा कारण जो है वो मेरा पिता है। तो भगवान कह रहे हैं मैं माता भी मैं, पिता भी मैं, और पिता मां भी मैं। जब भी हम लोग पहले गाया करते थे, त्वमेव माता च पितेव तो पिता तुम्हें, त्वमेव बंधु च सखा तुम। बंधु आज क्या हुआ प्रभु जी? गायब हो गया सब, सब गायब। हाँ, सिर्फ बोलने के लिए रह गया। वो कहते हैं ना आर्टिफिशियल गेहूं, हमारे गांव में गेहूं है परंतु आर्टिफिशियल है साहब। अबे खाएंगे कैसे फिर?
है भाई, ये बोलने के लिए रह गया, क्योंकि जो बुलवा भी रहे हैं वो भी नहीं मानते, तो सुनने वाले कैसे मान लेंगे। अब ये आपका दाय, आप फंस गए हो, आपका दायित्व बनेगा, अब बन गया है कि आपको ये जन जन तक पहुंचाना है।
पहुंचाएँगे जरूर।
हाँ बिल्कुल, ये अब आप, अब दायित्व बन गया आपका, आपको पता लग गया है, अब आपने रख नहीं सकते, अब इसको निकालना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा? निकालना पड़ेगा, निकलना पड़ेगा। है मुकेश जी, फंस गए सब, आपने फंसा लिया सबको। <laughs> हाँ नहीं, वैसे तो ब्रज में कर रहे हैं इसलिए राधा रानी की इच्छा बगैर तो आ नहीं सकते। जैसे हमें पता लगा था कोई आ, आ, हमें आप में से जो एक आ रहे थे उनकी मृत्यु हो गई थी कुछ दिन पहले, हमने फोन किया था प्रभु जी, तो पता लगा उनकी बहू ने कहा उनकी तो डेथ हो गई कुछ दिन पहले, तो वो ग्रुप में थे, इस ग्रुप में उनको आना था। हाँ, उसको उनको उ, उ, कुछ उप प्रधान या सह प्रधान भी थे वो मेरे ख्याल से,
पंचायत
पंचायत कुछ थे ना वो, हाँ उनको आना था। देखिए प्रभु जी, हाँ देखिए, मैं शौक था, मैं बात कर रहा था, मैंने कहा देखो नहीं आने दिया है प्रभु जी।
सब राधा रानी की इच्छा से।
हाँ, हमने इच्छा करी तब उन्होंने पूरी करी। ध्यान रखिएगा, भगवान के साथ मैं जाता मजाक में कहता हूं, लंगड़ी टांग मत खेलो। हम लोग बताऊं क्या करते हैं, लंगड़ी टांग में क्या होता है, एक टांग उठा ली ऊपर, भगवान सोचते हैं हम मेरी तरफ लेगा, लेते पीछे हैं, क्योंकि लंगड़ी टांग में यही होता है, पता नहीं होता ना आगे जाएगा या पीछे जाएगा। और ज्यादातर हम बदमाशी क्या करते हैं, पीछे ले लेते। इसमें राधा रानी आपको लेके नहीं आई है, आपने इच्छा करी है, उन्होंने इच्छा ओके करी है, आपकी सिंसियरिटी को देख के आपकी इच्छा पूरी करी है। और वो भी ब्रज क्षेत्र में राधा रानी सबसे ज्यादा खुश हैं कि बेसिकली उनको आपको कृष्ण के उपदेश सिखाए जा रहे हैं। कृष्ण भगवान का राधा रानी को खुश करने का तरीका क्या है? कृष्ण भगवान के बारे में चर्चा करो, राधा रानी खुश। या आपको बताऊंगा मैं अंतिम दिन बताऊंगा कि कैसे कि राधा रानी की इच्छा क्या है। तो समझ में आया, पिता भी वही, माता भी वही और पिता मां भी वही। और कहते हैं आश्रय भी मैं ही हूं, मैं ज्ञेय जानने योग्य शुद्धि करता तथा मैं ऋग्वेद सामवेद यजुर्वेद ओंकार भी मैं ही हूं। उनके, उनके बारे में क्यों जाएं? एक चीज और ध्यान रखिएगा, इसको और मैं विश्लेषण करूंगा जब मैं कर्म पे चर्चा करूंगा। भगवान के जन्म कर्म च में दिव्यम, उनके जन्म और कर्म क्या है? दिव्य है। दिव्य का मतलब बताऊं, एक चीज ध्यान रखिएगा, दिव्य का मतलब जो कि भौतिक नियमों से कंट्रोल नियंत्रित नहीं है, वो जहां चाहते हैं वहां आते हैं। ऐसे हमें कई बार बोलते हैं लोग, भगवान थोड़ी आएंगे। ये हमारे कई दूसरे धर्म वाले लोग कहते हैं, अच्छा तेरे से पूछ के आएंगे, अरे स्वराट है वो, क्या है वो? स्वराट का मतलब पूरी तरीके से स्वतंत्र, क्योंकि उनके कोई बराबर नहीं है और उनसे कोई ऊपर नहीं। अरे उनकी इच्छा होगी, आज आप प्राइम मिनिस्टर को रोक सकते हो कहीं? वो परम ज्ञाता है। क्या कहते हैं? वेदाहम समतितानी। हे अर्जुन, मैं भगवान होने के नाते मैं जो कुछ भूतकाल में घटित हो चुका है, जो वर्तमान में घटित हो रहा है और जो आगे चल के घटित होने वाला है, सब कुछ जानता हूं। मैं समस्त जीवों को भी जानता हूं, किंतु मुझे कोई नहीं जानता। कोई नहीं जानता प्रभु जी उनको, ध्यान रखिएगा। पूरी तरीके से हम में से कोई नहीं जान सकता। हम अंश हैं, आंशिक रूप से जान सकते हैं, आंशिक रूप से पूर्ण हो सकते हैं, परंतु पूर्ण रूप से पूर्ण नहीं हो सकते, ये याद रखिएगा। दूसरा, तुम्हारे तथा मेरे अनेकों जन्म हैं, हुए हैं। अर्जुन ने प्रश्न किया था कृष्ण भगवान से, कि कृष्ण भगवान से पूछा था ये चीज कि आपने कहा कि ज्ञान आपने विवस्वान को दिया था, सूर्यदेव को दिया था। तो उसने कहा परंतु आप तो अभी हो यहां। तब भगवान इसके उत्तर में कहा था तुम्हारे तथा मेरे अनेकों जन्म हुए हैं। तो भगवान का जन्म दिव्य है और अर्जुन का दिव्य दिव्य नहीं है। मुझे तो उन सबों का स्मरण है, किंतु हे परंतपा तुम्हें उनका स्मरण नहीं रह सकता। जीवों को उसका स्मरण, अगर किसी को याद भी आता ना पिछला जीवन, तो एक जन्म बस। परंतु भगवान ने तो सब याद है। जैसे कि जब,
पितामह को सौ जन्म तक याद दिलवाया था।
हाँ जी,
भीष्म पितामह को सौ जन्म तक याद।
नहीं, सौ जन्म का ज्ञान था, परंतु एक सौ एक का जन्म का ज्ञान नहीं था, क्योंकि भीष्म पितामह हर, हर हकीकत में देवता थे। क्या थे वो? वो देवता थे, परंतु वो भी सौ जन्म तक, एक सौ एकवां जन्म याद नहीं था। जब मैं मनुष्य, अब देखिए, जब मैं मनुष्य रूप में अवतरित होता हूं, अवजानंती मां मूढ़ा मनुष्यम तनुम आश्रितम, जब मैं मनुष्य रूप में अवतरित होता हूं तो मूर्ख मेरी हंसी उड़ाते हैं। देखो जी, मूर्ख मेरी हंसी करते हैं, वे मुझे परमेश्वर के दिव्य स्वभाव को नहीं जानते। वो मेरे को दिव्य स्वभाव को नहीं जानते। अरे भगवान तो जब आए, अवतार लिया, जेल के अंदर सारे पट क्या हुए प्रभु जी? खुल गए। यहाँ एक कोई है गुरु बोलते हैं, हमारे गुरु जेल में पड़े हैं, लीला कर रहे हैं। अच्छा, मैंने जेल में लीला होती है? जेल में लीला हुआ करती है। एक सेकंड नहीं रुके थे भगवान, अपने आप जेल बंद खुल गए थे सारे। हमने तो कभी भी कभी भी शास्त्रों में ये नहीं पढ़ा कि जेल में जाके तपस्या करो। हमने तो ये सुना है कि अगर तपस्या करनी है तो किसी पवित्र स्थान में जाओ, ना कि ना कि जिन्होंने कानून तोड़ रखा है उनकी संग करो।
नहीं मानेंगे, चिंता मत करो, कलयुग है, ध्यान रखना। हर टाइम जब ऐसी चीजें देखो तो कलयुग देखो, कलयुग है, तो कलयुग में ऐसे जीव आते हैं। हमारे गुरु महाराज कहते थे जीव आते हैं धोखा खाने के लिए, तो धोखा देने वाला भी तो होना चाहिए। तो ये भगवान इन दोनों को मिलाते हैं, बोलते हैं, मिलो, अपनी इच्छा पूरी करो। जैसे एक हुए बहुत बड़े फिलोसफर, वो पढ़ाते फिरते थे, बड़ा नाम है उनका। वो कहते थे गुरु की जरूरत नहीं है। तो भाई फिर तो चुप रहना, तू क्यों बोलता है? अरे अगर गुरु की जरूरत नहीं है तो आप क्यों बोल रहे हो? आप किस हैसियत से मुझे ज्ञान दे रहे हो? मैं तो ये सिंपल क्वेश्चन पूछता हूं, जो भी ज्ञान देता है वो गुरु है कि नहीं है, बताइए प्रभु जी। तो आप कैसे बोल रहे हैं कि गुरु नहीं? ये उनकी डेथ हुई थी फ्रांस में जाके। तो बेसिकली शास्त्रों के अंदर बड़ा क्लियर है, तद्विधि प्रणिपातेन परिप्रश्नेन सेवया, गुरु के पास जा, प्रश्न कर, सीख, क्लियर है। आगे, यद्यपि मैं अजन्मा तथा विनाशी हूं, यद्यपि मैं समस्त जीवों का स्वामी हूं, तो भी प्रत्येक युग में आदि दिव्य रूप में प्रकट होता हूं। तब भी मैं दिव्य रूप में प्रकट होता हूं। मैं समस्त, समस्त जीवों का मित्र हूं। सुहृदयम सर्वभूतानाम, मैं सारे सर्वभूतानाम प्रभु जी समस्त जीवों का मैं क्या हूं? मित्र हूं। अब यही मैं कहता हूं, क्यों अब, अब बताओ, चलो एक बात लेके चलते हैं। यूपी के अंदर अगर योगी जी का कोई खास मित्र हो, उससे पंगे लोगे? हैं जी? क्योंकि जेल में नहीं डालता, वो एनकाउंटर कर देगा। <laughs> तो अब ये बताओ मुझे, जब भगवान कह रहे हैं ये सारे जीव मेरे मित्र हैं, तो किसके साथ दुश्मनी करोगे प्रभु जी? भगवान कह रहे हैं वो माने ना माने, परंतु मैं, मैं उन सबका मित्र हूं, वो मानता है नहीं मानता इससे कोई मतलब नहीं है। तो आप किससे दुश्मनी करोगे प्रभु जी, बताइए आप मुझे, किसके प्रति बैर करोगे? हैं बताइए, सोचिए। जब ये भगवान ये सब चीजें कहते हैं, इससे क्या मतलब है? ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट श्लोक है, ध्यानपूर्वक सुनिएगा। मैं समस्त जीवों के हृदय में, पंद्रहवें अध्याय का पंद्रहवां श्लोक है, मैं समस्त जीव के हृदय में बैठा हुआ हूं और मुझी से स्मृति, ज्ञान तथा विस्मृति होती है। मैं ही वेदों के द्वारा जानने योग्य हूं। निसंदेह में वेदांत का संकलन करता तथा समस्त वेदों को जानने वाला हूं। वे सर्वा सर्वस्य चाहम हृदय सन्निविष्टो मता स्मृतिर ज्ञानम अपोहनम च। स्मृतिर ज्ञानम अपोहनम का मतलब भूलना, ज्ञानम का मतलब जानते हो, स्मृति का मतलब जानते हो, और अपोहनम का मतलब होता है भूलना।
वेदेश च सर्वेर एव वेद्यो अहम एव वेद्यो वेदांत कृत वेदाविद एव चाहम। मैं ही वेदों के द्वारा जानने योग्य हूं, मैं ही। तो मेरा निराकार जो पहलू है वो भी वेद बताते हैं, और मेरा साकार पहलू है वो भी वेद बताते हैं। वेदों का काम ही है कि मुझे बताना। मुझे बताने का मतलब मेरी आज्ञा को भी बताना। क्या बताना प्रभु जी? सिर्फ मेरे बारे में नहीं, परंतु मेरी आज्ञा के बारे में, जिससे कि वो मेरे पास आ सके, मेरे साथ जुड़ सके। हाँ देखिए, आपने सही प्रश्न किया, परंतु ये आप नहीं कर सकते। बताओ क्यों? क्योंकि आप अनपढ़ नहीं हो।
नहीं, मैं पढ़ा लिखा हूँ, लेकिन मैं जहाँ काम कर रहा हूँ वहाँ अनपढ़ है,
हाँ, अनपढ़ हैं, उनको सिर्फ बताऊं क्या कराओ, उसको बोलो हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, ये करो।
तो उसको क्या बताएंगे?
नहीं, इसमें सब कुछ नहीं है। अगला जन्म मिलेगा जिसमें बुद्धि मिलेगी उसको, ध्यान रखना, उसको बुद्धि मिलेगी। उसने बहुत बुरे कर्म किए हैं। गरीब, मैं पहले गरीब को देखता था कि गरीब गरीब है, अमीर ने लूट लिया, कुछ अमीर अमीर ने नहीं लूटा, अपने अपने कर्मों का फल भुगत रहा है। इसमें मैं जब कर्म पे आऊंगा आपकी सारी पैरों के नीचे जमीन खिसक जाएगी। ये क्रिश्चियन हो आप, आप hindu नहीं हो। हमारे शास्त्रों के अंदर क्या कहा गया है, चलिए बता, बताते हैं आपको कि, कि साई इतना दीजियो, आगे क्या है कि भिखारी भी भूखा ना जाए, नहीं साधु भूखा ना जाए। भिखारी को जो दान करते हो एक पैसे का फल नहीं मिलता। वो भिखारी है क्यों? कभी विचार किया जीवन के अंदर? कभी विचार किया आपने? आप तो क्रिश्चियनों वाली बात करते हो, मुसलमानों वाली बात करते हो, अल्लाह ने बनाया है, भगवान ने उसको गरीब बनाया कि तुम उसकी सेवा कर सको। बिल्कुल बोगस।
कर्म ही ने वो काम नहीं कर रहा है।
अरे नहीं, कर्महीन नहीं, पिछले जन्म में कर्म भी नहीं किया उसने। कर्म करने वाले भी विचारों को कई बार नहीं मिलता प्रभु जी। अंधा पैदा हो गया, क्यों पैदा हो गया बताइए, क्यों पैदा हो गया? हाँ तो मुस-, ये मत बोलिए भगवान ने ऐसा दे दिया। भगवान कुछ देते हुए नहीं है, परमात्मा के रूप में सिर्फ देखते हैं। अब, अब परमात्मा पे आता हूं, ध्यान पर सुनिएगा। भगवान ने कहा मैं मित्र हूं। मित्र का मतलब कृपालु है कि कृपालु नहीं है? कृपालु है, ठीक है। अब समझिए परमात्मा और भगवान में भेद। परमात्मा को क्या बताया गया? उपदृष्टा नियंता च, कि जो तू मैं देखूंगा तू जो कर रहा है और जो जैसा तू करेगा वैसा तुझे मिलेगा। तो हम समझिए, भौतिक जगत के अंदर समझा रहा हूं एक उदाहरण से। परमात्मा जज है, परमात्मा क्या है? जज है, और भगवान पिता है, और दोनों एक हैं। अब लेके चलिए उदाहरण कि आपके पिताजी जज भी हैं और पिता भी हैं। अब आपने कोई गलती कर दी, आप किसके पास सामने जाना चाहेंगे, जज के या पिता के?
अच्छा, जज के पास जाना चाहोगे? वहां कोई माफी नहीं मिलेगी। माफी कहां मिलेगी? पिता के पास। इसीलिए जज के पास मत जाना, वहां तो न्याय होगा, मारे जाओगे। कृपा चाहते हो कि न्याय चाहते हो, यह बताओ। जीवन के अंदर अगर गलती करते हो और सुधारना चाहते हो तो क्या चाहोगे? पिता के पास बोल सकते हो मैं दोबारा गलती नहीं करूंगा, परंतु जज तो कहेगा बेटा इसके लिए ठीक है, एक साल नहीं तूने मा-, मान लिया है तो छह महीने तो तू अंदर जाएगा, परंतु भगवान के पास जाओगे तो पूरा ही कैंसल। क्या कैंसल? पूरा ही कैंसल। इसी तरीके से कृपा मिलती है भगवान से, न्याय मिलता है परमात्मा से। अब बताइए, आप न्याय चाहते हो कृपा चाहते हो?
नहीं तो गलती तो माफ है ही नहीं, गलती तो माफ है ही नहीं।
हैं जी, क्या नहीं माफ है? माफ है। गीता में कहा है भगवान ने, मेरी शरण में जो आ जाएगा उसको मैं माफ कर देता हूं। अगर माफ नहीं है तो मैं लटक गए फिर। समझ में आया? पाप खत्म होते हैं, पाप को पाप खत्म होते हैं। अगर पाप खत्म नहीं हो तो प्रभु जी फायदा क्या है Bhagwat Geeta पढ़ने का? समझिए इस बात को, खत्म होते हैं।
नहीं, वो गलती कर्म ही तो है, गलती कर्म तो उसको भोगना पड़ेगा।
हाँ जी, हाँ, उसको दूर भी किया जा सकता है। नहीं, भोगना कम हो जाता है, भोगना खत्म हो जाता है, दोनों चीजें होती हैं। ये कर्म के बारे में चर्चा करूंगा तो बताऊंगा, परंतु अभी समझा रहा हूं इतना। यहां हम पाप खत्म करने आए हैं, पाप भोगने नहीं आए। मैं मूर्ख नहीं हूं जो पाप भोगूंगा, मैं पापों को खत्म करने आया हूं और पापों करने की प्रवृत्ति को खत्म करने आया हूं। क्योंकि प्रवृत्ति से फिर अगर पाप खत्म हो जाए, प्रवृत्ति रह जाए तो क्या होगा? उसको कहते हैं गज स्नान। क्या कहते हैं प्रभु जी? हाथी गया नदी के अंदर, नहाया, बाहर आया, सूंड में रेत लेके फिर डाल ली अपने ऊपर। क्या फायदा हुआ नहाने का? तो गज स्नान नहीं करना, मनुष्य बनना है। ये सारा ज्ञान उसी लिए है। भगवान कहते हैं अहम सर्वस्य, कि मैं सर्वधर्मान परित्यज्य माम एकम शरणं व्रज, अहम त्वम सर्व पापेभ्यो, सारे पाप हर लूंगा। मां सूचा, डर मत। इसीलिए तो पढ़ रहे हैं प्रभु जी ये सब, इसलिए थोड़ी पढ़ रहे हैं कि फंसे रहेंगे यहां। क्यों जी? मैं तो नहीं, मैं तो नहीं आता कभी। बहुत ही तो भगवान की कृपा से पिछले जन्म में कर्म कर रखे थे, सब कुछ ठीक था, कोई प्रॉब्लम नहीं थी दूर दूर तक। परंतु प्रॉब्लम आने वाली थी, पता था आएगी हंड्रेड परसेंट। कोड़ी देखता था रोड पर, भिखारी को देखता था। एक तो पढ़ाई नहीं करी और ऊपर से बुद्धि भी नहीं है। ध्यान रखिए, पढ़ाई कोई जरूरी नहीं है, सामान्य ज्ञान ज्यादा जरूरी है।
ना तो उसको बुद्धि मिली, ना ही उसको पढ़ाई मिली। क्योंकि मैं देखा है बहुत पढ़े लिखे लोग भी हैं जिनको सामान्य ज्ञान नहीं है। वो कहते हैं ना, हार्वर्ड के अंदर कॉमन सेंस नहीं सिखाई जाती, सामान्य ज्ञान नहीं सिखाया जाता। और जीवन के अंदर सक्सेसफुल होने के लिए क्या चाहिए प्रभु जी? हाँ, ये ध्यान रखना, ये मेरा अनुभव है चालीस साल का। बड़े बड़े देखे हैं मैंने लोग। मैं पढ़ाई में ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं लेता था क्योंकि मैं किताबें पढ़ता था। जो लोग सक्सेसफुल हो गए बिजनेस में, कोई पढ़ा लिखा नहीं था। जी डी बिरला, अपने घनश्याम दास बिरला जी कितने पढ़े हुए थे, एमबीए किया था उन्होंने, कुछ नहीं, लोटा लेके निकल लिए थे पिलानी से। तो मैं यही सोचता था, मैंने कहा कि इनका क्या है। फिर जब स्टडी किया तो पता लगा इनके कर्म ऐसे हैं, इनको बुद्धि ऐसी मिल गई है। हमें मिला हूं कई लोगों के, बोलते हैं अगर मैंने पढ़ लिया होता तो मैं नौकर होता, मैं पढ़ा नहीं इसलिए आज पढ़े, पढ़ाकू लोग मेरे नौकर हैं। <laughs> बिजनेसमैन पढ़े लिखे आज मेरे नौकर हैं। परंतु ये सब चक्कर छोड़ो, हमें तो देखना है कैसे इसको स्टॉप करें। क्या करें? इस चक्कर को स्टॉप करें, ये तो घूमते ही रहेंगे। तो यहां भगवान कह रहे हैं कि मैं समस्त वेदों, अब वेदों का मतलब समझिएगा प्रभु, जब वेद शब्द आए ना, हर टाइम दिमाग में आना चाहिए समस्त ज्ञान, सारे ज्ञान से मुझे समझना है। वेद को सिर्फ उन लिमिट मत कर दो, क्योंकि वेद के अंदर भौतिक और आध्यात्मिक ज्ञान दोनों है प्रभु जी। अर्थ, अर्थशास्त्र नहीं है वेद में, है। आयुर्वेद नहीं है वेदों में। आयुर्वेद आत्मा का ज्ञान नहीं है, शरीर का ज्ञान है, मेडिकल साइंस है। क्या वास्तुकला नहीं है? आर्किटेक्ट है, सब कुछ है प्रभु जी वेदों के अंदर। वेद ज्ञान से बाहर कुछ नहीं है। तो वेद का समझो, जब वेद शब्द बोलते हैं हम लोग ना इसको दकियानुसी स्वभाव से उसको छोटा कर देते हैं। अरे वेद सब कुछ है, उसमें सारा ज्ञान है। जितना आज ये ज्ञान की विज्ञान की बात कर रहे हैं, सब ऑलरेडी जो वेद है, थ्योरी नहीं है, सिद्धांतिक नहीं, लॉ जो कानून है जो वो है सारा का सारा। अब आया प्रभु जी, बता दिया कि उनको समस्त ज्ञान का एक ही चीज है, परंतु हमने पूरा जीवन निकाल दिया, परंतु उन्हीं को नहीं समझने की कोशिश करी। ज्ञान इसीलिए फेल हो गया। क्या हो गया प्रभु जी? ज्ञेय वस्तु जो था। और एक बड़ा ही जबरदस्त श्लोक जिसमें भगवान ने उदाहरण दिया है, हे धनंजय, मुझसे श्रेष्ठ कोई सत्य नहीं है। कृष्ण भगवान कह रहे हैं, कौन कह रहे हैं प्रभु जी? कि मेरे से श्रेष्ठ कोई सत्य नहीं है। जिस प्रकार मोती धागे में गुथे होते हैं, उसी प्रकार सब कुछ मुझ पर आश्रित है।
माला में, मोती की माला में प्रभु जी मोती टिका हुआ क्यों है? क्योंकि उसके अंदर से धागा चल रहा है। परंतु एक चीज बड़ी अजीब देखी आपने, ये उदाहरण बड़ा अच्छा दिया भगवान ने। उसमें क्या सिद्ध किया उन्होंने? ये सिद्ध किया कि मोती टिके तो माला, उस पर धागे पे तो धागा नजर नहीं आता। नजर आता है प्रभु जी? नहीं आता। धागा कब नजर आएगा? जब वो मोती छोड़ दोगे तब धागा नजर आएगा। तो ये मोती ये सब चीजें हैं, जब इनको अलग कर दोगे तब धागा नजर आएगा कि कौन टिका हुआ था, किस पे टिका था। सही बात है, गलत बात है? ये भगवान ने मोती की धा मोती धागों पे टिका है, उसी तरह सब कुछ मुझ पे आश्रित है। मई सर्वम इदम प्रोतम सूत्रे मणि गणा ईवा, जैसे उस पे धागे पे सारे मोती टिके हुए हैं, ऐसी सब सब कुछ मुझ पे है। अब ये देखिए, कई बार लोग कहेंगे, आपको मिलेंगे बोलते हुए, भगवान तो हर जगह है। अब देखिए भगवान क्या कहते हैं कि मैं हर जगह भी हूं और नहीं भी हूं। अब कहोगे यार क्या है, सुनो। मया ततमिदं सर्वं जगत अव्यक्त मूर्तिना मत्स्थानी सर्वभूतानि ना चाहम त्वश्व अवस्थिता। नौवें अध्याय का चौथा श्लोक। यह संपूर्ण जगत मेरे अव्यक्त रूप द्वारा व्याप्त है। कौन से रूप द्वारा? अव्यक्त शक्ति, शक्ति के द्वारा व्याप्त है। समस्त जीव मुझ में है किंतु मैं उनमें नहीं हूं। अरे यार ये क्या बोल रहे हैं? मत स्थानी सर्वभूतानि, मुझ पे स्थित है सर्वभूतानि, ना चाहम ते अवस्थिता, परंतु मैं किसी में नहीं हूं। प्रभु जी परम सत्य को समझने की कोशिश करो। परमात्मा के रूप में जो बताया ना, जज के पास मत जाना, परमात्मा बोलना नहीं, अब भगवान के पास जाना। किसके पास जाना? हाँ, परमात्मा शब्द बोलते ही भगवान कहते हैं फंसा दिया इसने, इसने तो न्यायशाला खोल ली, अब तो मैं सारे गवाहों को बुलाऊंगा। सूर्य की रोशनी, अंधकार, पवन, ये सब गवाह है प्रभु जी। क्या है ये? आपके कार्यों के गवाह हैं। और परमात्मा बैठे मैं देख ही रहा हूं, इन गवाहों को भी बुलाऊंगा और मैं खुद भी देख रहा हूं। अब मैं तुझे सजा उसी हिसाब से दूंगा। अब हाँ, मुझे सजा नहीं चाहिए, मुझे तो कृपा चाहिए, क्षमा कर दो। और ध्यान रखना, प्रायश्चित का मतलब समझिए। प्रायश्चित कैसे किया जाता है वो बताता हूं आपको मैं, क्योंकि आपने बात उठाई। प्रायश्चित का मतलब होता है गलती हो गई उसको दोबारा दोहराओ मत, वो प्रायश्चित हो गया। सिंपल, कोई आपको मंदिर मंदिर जाने की जरूरत नहीं है। आपने कोई गलत किया है उसको दोहराओ मत।
प्रायश्चित हो गया। ये शास्त्र कहते हैं प्रभु जी, मैं नहीं कह रहा। सही बात है कि नहीं? भगवान अगर कृपालु हैं तो कुछ तो ऐसा करना चाहिए था ना। यदि आपने गलती करी है, परंतु ऐसी हत्या वाली गलती मत कर देना, उसके लिए फिर फिर उसमें तो ये गल, गलती का मतलब ही क्या होता है समझिए। एक होता है जानबूझ के करना और एक होता है गलती से गलती करना। ये किसमें गलती से गलती हो गई, जानबूझ के गलती नहीं। आप प्लान करो हत्या की, बोले एक ही करूंगा जीवन में, उसके बाद नहीं करूंगा। नहीं, वो गलती नहीं है प्रभु जी, वो गलती नहीं कहलाती। बार बार रिपीट कर रहा है तो हमारे गुरु महाराज से पूछा था प्रश्न, बोलता है फिर वो गलती नहीं है, फिर वो गलती की श्रेणी में नहीं आती। ये ध्यान रखिएगा। तो ये नौवें अध्याय का चौथा श्लोक पढ़ लीजिएगा। समस्त जीव मुझ में है किंतु मैं उनमें नहीं हूं। यद्यपि मेरे द्वारा उत्पन्न सारी वस्तुएं मुझ में स्थित नहीं रहती, जरा मेरे अचिंत्य ऐश्वर्य को देखो। यद्यपि मैं समस्त जीवों का पालक हूं और सर्वत्र व्याप्त हूं, लेकिन मैं इस दृश्य जगत का अंश नहीं हूं, क्योंकि मैं सृष्टि का कारण स्वरूप हूं। नौवें अध्याय का पांचवां श्लोक पढ़िएगा इसको जरूर। नहीं, हम तो दृश्य जगत से पढ़े पढ़े हैं। हाँ, इससे हम परे हैं, हम आत्मा हैं, हम इसकी जगत का हमारा कोई लेना देना नहीं है इससे। भौतिक दृश्य जगत क्या है? भौतिक, हम है ही नहीं। अरे प्रभु जी, अभी आप जब प्रकृति में समझ जाएंगे प्रकृति को ना, तो आप शौक हो जाओगे, बोलते हैं हम तो यहाँ के हैं ही नहीं, ये हम तो गलत जगह फंसे हुए हैं। हाँ, आपको पता लगेगा ये वो उसी तरीके से पानी, मछली को पानी से निकाल लिया, धरती पे लिया है, धरती पे ले आके उसको बोल रहे हो कि हजार कमरे का तो ये घर बना के देंगे, तो ये मछली खूब खिलाएंगे, एयर कंडीशन देंगे। मछली क्या कहेगी? पानी में डाल दे। अगर वो नहीं कहती है ये तो मूर्ख है, तड़पती रहेगी। और ये सोचो कि अगर उस मछली की मृत्यु ना आए तो प्रभु जी उसकी तो हालत खराब हो जाएगी। तो ये तो आपको समझने की बात है। तो दृश्य जगत से परे हूं, भौतिक जगत से।